Hello beautiful people, welcome to LucknowLocals. आज हम बात करने वाले हैं हमारे घर में यूज होने वाले ऑयल कंटेनर्स के बारे में। अगर आज भी आप प्लास्टिक के ऑयल कंटेनर्स यूज कर रहे हैं, अनहेल्दी अनहाइजीनिक ऑयल कंटेनर्स यूज कर रहे हैं, तो समय आ गया है उसको रिप्लेस करने का एक बेहतरीन और हेल्दी हाइजीनिक ऑयल कंटेनर्स के साथ। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में अलग अलग टाइप के ऑयल कंटेनर्स, जितने भी तरीके के ऑयल कंटेनर्स आते हैं जो हमारे किचन में एक बेहतर तरीके से और आसानी से हम उसको यूज कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको समझ में आ जाए कि घर के किचन के लिए ये छोटा सा आइटम कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप इस टाइप के Jug shape के ऑयल कंटेनर्स को यूज कर रहे हैं अपने घर में, तो कौन सा ऑयल कंटेनर आपके लिए बेहतर हो सकता है। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं ये स्मॉल साइज के ऑयल कंटेनर्स के लिए, क्योंकि काफी घरों में यूज होते हैं स्मॉल साइज के ऑयल कंटेनर्स, जिसमें आप एक अलग तरीके का ऑयल आप इसमें रख सकते हैं, जैसे कि मस्टर्ड ऑयल अलग से काफी घरों में रखा जाता है, तो यहाँ पे इस टाइप के कंटेनर से आप रख सकते हैं। और साथ ही साथ काफी लोगों को डाउट लग रहा होगा कि यहाँ पे देखिए इस टाइप से ये निकला हुआ है, जिसकी वजह से आप ऑयल को गिरा सकते हैं, बट यहाँ पे अंदर कोई भी चीज जाएगी नहीं, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर जाली जैसी चीज दी हुई है। तो अगर अंदर ऑयल में अगर आप लौंग डाल के भी रखते हैं, कोई ऐसी चीज भी डाल के रखते हैं, तो भी यहाँ से आपका ऑयल जो है बिल्कुल क्लियर निकलेगा और साथ ही साथ क्लीन करना भी आपके लिए आसान है। और एक चीज इस कंटेनर मुझे बड़ी अच्छी लगती है, इसको वैसे नॉर्मल लैंग्वेज में कावला कहते हैं, बट यहाँ पे ये वाला कंटेनर 100% स्टेनलेस स्टील से बना हुआ होता है, कहीं भी इसमें प्लास्टिक नहीं होती है। जो लिड होती है वो प्रॉपर तरीके से अंदर की तरफ बैठ जाती है, फिक्स हो जाती है। तो मेरे हिसाब से Jug shape का ऑयल कंटेनर ये ज्यादा बेहतर ऑप्शन है, मगर इसमें बहुत सारी क्वालिटीज आती हैं, तो कोशिश करिएगा कि अच्छी क्वालिटी का लीजिए जो हाथ में लगे ना। जिसको पहचानने के लिए मैं बता दूं, सबसे पहले उसके हैंडल को देखिएगा कि अगर हैंडल आपको नॉर्मल और अच्छा लगता है कि इसमें हाथ में गड़ नहीं रहा है, तो वो डेली आप ढंग से यूज कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। और साथ ही साथ अंदर से स्टील देख लीजिएगा, कहीं से भी जॉइंट नहीं होना चाहिए। तो ये दो, दो, दो तीन बातें ऐसी होती हैं जो कभी भी ऑयल कंटेनर इस टाइप का लेना है उसमें ध्यान रखनी होती है। ये सबसे ज्यादा कम रेंज में आता है, आपके बजट में भी आ जाएगा और साथ ही साथ सबसे ज्यादा हेल्दी होता है। और अगर जितना प्लास्टिक से दूर रहिए उतना ज्यादा बेहतर होगा। इसमें साइजेस कौन कौन से आते हैं, जो ये वाला साइज है वो 450 ml का मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो साइज दिया है ये 1 लीटर का है, बट मैं आपको बता दूं इसमें आपको आते हैं 1200 ml, 1 लीटर, 750 ml और उसके बाद 450 ml के आसपास में आते हैं। तो मुझे लगता है कि ये कंटेनर ज़्यादा बेहतर होते हैं। जैसे कि 1 लीटर का ये कंटेनर है, इसमें फॉर्चून का पूरा पैकेट आ जाता है और साथ ही साथ ये आपकी यूटिलिटी के लिए थोड़ा सा बेहतर है अगर आप Jug shape का इस टाइप का ऑयल कंटेनर पसंद करते हैं। तो यहाँ पे मैं कंपेयर एक बार कर लूंगा इस टाइप के डीलक्स कंटेनर से। ये वाले कंटेनर्स अभी रिसेंट में काफी ट्रेंड में है, जिसमें इस तरीके से ओपन करके आप इसको निकाल सकते हैं और यहाँ से ये ढक भी सकते हैं। तो यूटिलिटी के लिए ये भी काफी बेहतर होता है, बट ड्रॉबैक इसका मुझे क्या लगता है, जो एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका ये है, इन केस भी अगर ये जरा सा गिर गया तो ये समझिए पूरा खुल के ऑयल इसमें हट जाएगा। और साथ ही साथ इसमें इतना प्रोमिनेंट प्लास्टिक का यूज दिया हुआ है, प्लास्टिक से रिलेटेड मटेरियल ही है, चाहे कोई मटेरियल हो, बट यहाँ पे जो ये प्रोमिनेंट यूज़ दिया हुआ है, ये मुझे थोड़ा सा ऑड और अटपटा सा लगता है। जब हम प्लास्टिक को हटा ही रहे हैं अपने किचन से तो बिल्कुल प्रोमिनेंट चीज़ों में क्यों प्लास्टिक का यूज़ करें। और साथ ही साथ जब उससे बेहतर ऑप्शन, उससे सिंपल ऑप्शन है जो ईजिली क्लीन हम कर सकते हैं, बेहतर ऑप्शन है। और साथ ही साथ मैं, मेरे को काफ़ी अच्छी चीज़ ये लगी कि इसमें चारों तरफ से आपको बिडिंग दी हुई है। बिडिंग की वजह से हाथ में ये चीज़ लगेगी नहीं। और यहाँ पे क्या होता है कि अगर इसको हम रिमूव कर लेते हैं तो यहाँ पे ये देखिए इस टाइप से बिल्कुल धारी वाला होता है जो कभी-कभी चिटक भी सकता है। तो यहाँ पे ये मुझे लगा कि एक ठीक ठाक है, बल्कि हालांकि अगर अच्छी कंपनी का लेते हैं तो गारंटी वारंटी देता है, बट ये होता है कि ये चीज़ हमें डेली यूज़ करनी होती है। तो मुझे लगता है कि ये वाला ऑयल कंटेनर ज़्यादा बेहतर रहेगा यूज़ के हिसाब से, क्लीन करने के हिसाब से और साथ ही साथ स्टोर करने के हिसाब से भी। तो अगर आपको ऑयल कंटेनर लेना है तो मैंने आपको, मैं अगर रिकमेंड करूँ तो मैं ये वाला ऑयल कंटेनर ज़्यादा बेहतर समझता हूँ अपने नज़रिए में इस कंटेनर के हिसाब से। अब बात कर लेते हैं जो आजकल बहुत सारे ऑयल कंटेनर्स आ रहे हैं इस टाइप के बॉटल शेप में। अब बॉटल शेप में देखिए, सबसे पहले मैं आपको मेंशन कर दूंगा कि अगर आप बॉटल शेप का ऑयल कंटेनर ले रहे हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी पहली चीज़ क्या होती है। पहली चीज़ होती है कि इसको आप ग्रिप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारे कंपनीज क्या है कि इतने सारे डा-, इतने डायमीटर में वो ऑयल कैन बना रहे हैं जो कि ऑयल कैन छोटा हो जाता है मगर ब्रॉड हो जाता है। ब्रॉड ऑयल कैन को पकड़ के आपको यूज करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। तो साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि अगर कभी आप बॉटल शेप का ऑयल कंटेनर ले रहे हैं वो थोड़े से पतले शेप का लीजिए जिसको आपको अच्छे से आप ग्रिपिंग कर सकें, क्योंकि अगर आप मोटा, ज़्यादा मोटा ऑयल कंटेनर ले लेंगे तो मुझे लगता है कि उसमें अलग से हैंडल की ज़रूरत पड़ेगी। तो उससे बेहतर तो आप फिर ये Jug shape का ही ले लें, क्योंकि ये ईजिली स्टोर कर सकते हैं, ईजिली आप इसको वॉश भी कर सकते हैं। मगर अगर आप बॉटल शेप का ऑयल कंटेनर ले रहे हैं तो यहाँ पे दो बहुत ही प्रोमिनेंट ऑप्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ जिनमें एक काफी आपको डिफरेंसेस समझ में आ जाएंगे। अगर आप बॉटल शेप का ऑयल कंटेनर लेते हैं तो यहाँ पे दो तरीके के आते हैं। एक आता है कंप्लीट Jointless Stainless Steel का बना हुआ ऑयल कंटेनर और एक आता है यहाँ पे जोड़ होने वाला ऑयल कंटेनर। देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है। ये वाला थोड़ा सा मतलब प्राइसिंग का डिफरेंस होता है, मैक्स टू मैक्स इसमें एटी रुपीज का नाइन्टी रुपीज का ऑयल का मतलब ये प्राइस का डिफरेंस होता है, बट क्वालिटी जो होती है वो इसमें मुझे लगता है कि ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि यहाँ पे जो ये जॉइंट दिया हुआ है ये अगर अच्छी कंपनी का नहीं है, नहीं तो अगर अच्छी कंपनी का भी है तो भी कहीं ना कहीं ये लीकेज करता है। हालांकि ये वाली गैस्केट पे ध्यान दीजिएगा, अगर ये गैस्केट लगी रहेगी तो ये लीक नहीं करेगा, बट यही चीज़ है कि माउथ ज़्यादा मोटा होने की वजह से इसमें इश्यूज आ सकते हैं। और मैं आपको बताऊं कि अगर दोनों को कंपेयर किया जाए तो प्राइस के हिसाब से ये ठीक है, बट अगर थोड़ा सा प्राइस का फर्क नहीं पड़ता और आपको डेली ऑयल का यूज़ करना है तो जितना Jointless होता है उतना ज़्यादा बेहतर होता है। ऊपर की तरफ से अगर लिड की सबसे पहले बात कर लेते हैं तो लिड दोनों में ही स्टेनलेस स्टील की दी हुई है, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो इसमें खराबी हो, और दोनों में ही एक लीटर पूरा पूरा आ सकता है। जैसे कि जो भी फॉर्च्यून का पैकेट, जो भी कुकिंग ऑयल का पैकेट आप लेते हैं, एक लीटर कैपेसिटी दोनों में ही आएगी। अब यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ से इसमें आपको स्टेनलेस स्टील मिल जाता है, इसमें भी ऊपर की तरफ से स्टील और एक्रेलिक का पूरा कॉम्बिनेशन मिल जाता है। अब ये एक्रेलिक है, प्लास्टिक है, कोई ना कोई वैसा ही मटेरियल है। अब यहाँ पे इसको ओपन करना है, इसको इतना ये पूरा पोर्शन आपको एक साथ वॉश करना होगा, जो कि ठीक ठाक आप वॉश कर सकते हैं। मेरे को ऐसी कोई वो नहीं है कि इसमें आप क्लीन नहीं कर सकते, क्लीन आप कर सकते हैं, बट इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि ये एक्रेलिक ही है, एक तरीके का प्लास्टिक है और अंदर की तरफ से भी यहाँ पे आपको एक प्लास्टिक प्लास्टिक मिल जाता है। तो मुझे लगता है कि अगर आप प्लास्टिक अवॉइड कर रहे हैं, अपने किचन को हेल्दी हाइजीनिक बना रहे हैं, जब इतनी मेहनत कर ही रहे हैं तो क्यों ना थोड़ा सा सत्तर अस्सी रुपये ऊपर लेके इस टाइप का कंटेनर ले लेना चाहिए। अब इस टाइप का जो कंटेनर है, देखिए सबसे अच्छी चीज़ है ये Jointless है और साथ ही साथ कहीं भी इसमें जोड़ नहीं होता है। अब जोड़ नहीं है तो ये ऑब्वियस ही बात है, इसको क्लीन करना आसान है, इसमें कहीं भी गंदगी फंसेगी नहीं। और साथ ही साथ ये स्मॉल जो दिया हुआ है ये आपके लिए ओपन और क्लोज करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। मगर इसमें भी यही ऊपर की तरफ गैस्केट दी रहती है, तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा ये गैस्केट गिरे ना, अगर गिर जाती है तो कोई भी ऑयल कंटेनर लीक हो सकता है। और यहाँ पे ये आपके लिए स्टैक करके रखना, स्टोर करके रखना, एक बॉटल की तरह बस जगह लेगा, तो ये मुझे लगता है कि काफ़ी बेहतर ऑप्शन है। और ऊपर की तरह से ये लिड आपको मिल जाती है जो कि इसको आप इजीली क्लोज कर सकते हैं। और क्वालिटी जितना कम जॉइंट होंगे उतना ज़्यादा बेहतर हो सकती है। तो मुझे लगता है कि अगर आप बॉटल शेप के ऑयल कंटेनर ले रहे हैं तो ये वाला ऑप्शन आपके लिए बेहतर हो सकता है। अब बात करते हैं कौन कौन सी कैपेसिटीज में आता है। देखिए ये वाले ऑयल कंटेनर्स जो होते हैं सबसे बड़ा साइज वन लीटर के आसपास के होते हैं, उसके बाद 750 ml आता है और उसके बाद आता है हाफ लीटर। अब यहाँ पे हाफ लीटर लाना इतना जरूरी क्यों था, क्योंकि काफी घरों में यूटिलिटी होती है आधे लीटर में दो तरीके के ऑयल रखने के लिए, तो आप इस टाइप के स्मॉल कंटेनर्स ले सकते हैं आधे आधे लीटर के, जिसको आपको स्टोर करना मॉड्यूलर किचन में इसको यूज करना बहुत आसान होता है। मैं कहूंगा कि अगर आप दो तरीके के कंटेनर्स लेते हैं जिसमें अगर सिंगल ऑयल भी भरते हैं, एक ही तरीके का ऑयल भरते हैं, तो ये आपके लिए यूज करना, कैरी करना, स्टोर करना काफी ज्यादा आसान हो जाता है। और मुझे लगता है कि ये बड़ा प्यारे कंटेनर्स हैं जिसको आप बहुत आसानी से और बहुत ज्यादा पैशनेटली यूज कर सकते हैं। अगर आपको कुकिंग का शौक है, अगर आप हेल्दी कुकिंग करना चाहते हैं, अपने किचन को इंप्रूव करना चाहते हैं, किचन को एक अच्छा बेहतर किचन का लुक देना चाहते हैं, तो इस टाइप का कंटेनर आपके लिए काफी अच्छा बेहतर ऑप्शन हो सकता है। डिब्बों के साथ भी रख सकते हैं, अलग से भी इसको बहुत ईजिली आप कैरी कर सकते हैं। क्वालिटी की बात करते हैं तो बहुत अच्छी स्टील का दिया है जो कि कंपनी ने नीचे भी मेंशन किया है, high quality stainless steel made in India 500 ml। तो मुझे लगता है ये काफी अच्छा ऑप्शन है। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप चाहते हैं इस टाइप का कंटेनर लेना जिसमें आप अगर कंफर्टेबल हैं इस टाइप के कंटेनर से, जिसमें यहाँ पे एक्रेलिक लगा हुआ होता है, यहाँ से बड़ी ओपनिंग होती है, तो ये है, ये भी आप ले सकते हैं। क्लीन करना भी इसमें आसान रहता है, बस यहीं पे है कि थोड़ा सा प्लास्टिक का यूज ज्यादा दिया हुआ है। तो मुझे लगता है कि हाँ, ये इन दोनों में से अगर कोई भी आप ऑप्शन लेते हैं, ठीक ठाक ऑप्शन है, बट ये है कि जो भी मैंने आपको बताया है वो ये चीज को ध्यान रखते हुए और भी कंटेनर्स यहाँ पे आते हैं। अब लास्ट बट नॉट लीस्ट, काफी लोग इस समय ट्रेंड है ग्लास के कंटेनर्स लेने के लिए, तो यहाँ पे ट्रियो की कंपनी का एक ग्लास कंटेनर मुझे अच्छा लगा, बट ये है इसमें देखिए सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे क्या लगा, मैं आपको सीधे सीधे बता दूं, इसमें जो ओपनिंग दी हुई है बहुत छोटी दी हुई है। ये देखिए यहाँ पे जो, जो, जो भी चीज यहाँ पे दिया है, अब इसको हम क्लीन कैसे करेंगे, ये बहुत बड़ी दिक्कत है। तो यहाँ पे इस टाइप के कंटेनर मतलब अगर आपको लेना है आप ले सकते हैं, बट मुझे लगता है कि क्लीनिंग में इसमें जरूर इशू आने वाला है। और कोई भी चीज अगर आप डेली यूज कर रहे हैं तो डेली उसको क्लीनिंग भी जरूरी करनी पड़ती है। हालांकि डेली ना करिए, हफ्ते में दो तीन बार भी करिए, बट ये चीज है कि चीजों को लीजिए, सोच समझ के लीजिए और अपनी यूटिलिटी के हिसाब से लीजिए, क्योंकि किचन में क्या होता है कि किचन में जितना बेहतर आसान तरीके से आप काम करेंगे उतना ज़्यादा आपको मन करेगा हेल्दी किचन में काम करने के लिए। तो इस टाइप के देखिए अलग अलग तरीके के मैंने कोशिश किया है कि हर तरीके के हेल्दी कंटेनर्स आपको ला के दिखा दूँ, आपको प्रॉपर तरीके से गाइड कर दूँ, क्योंकि काफ़ी समय से आप लोग भी चाह रहे थे कि इस टाइप की वीडियो मैं बना दूँ जिसमें ऑयल कंटेनर्स का एक प्रॉपर डिटेल रिव्यू आपको मिल जाए कि कौन सा आखिर ऑयल कंटेनर्स बेहतर होते हैं और ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं। हालांकि इस वीडियो के हिसाब से मैं कंक्लूजन में बस इतना बता सकता हूं कि अगर आप इस टाइप का कंटेनर ले रहे हैं Jug shape में तो वो ज़्यादा ड्यूरेबल रहेगा। बस ये चीज़ का ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा तो आपका काफ़ी ड्यूरेबल और बेहतर क्वालिटी का रहेगा और hundred percent healthy hygienic steel है। हालांकि एक बात मैं बता दूं, चाहे जितनी अच्छी आप प्लास्टिक ले लीजिए, प्लास्टिक प्लास्टिक ही होती है, और चाहे जितनी खराब आप स्टील ले लीजिए, स्टील स्टील ही होती है। तो स्टील चाहे जितनी खराब हो हेल्दी हाइजीनिक ही होगी, बस ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा फिनिशिंग में। और एक चीज़ और मैं बता दूं, अगर इस टाइप के कंटेनर आप लेते हैं बॉटल शेप में, वो एक बेस्ट ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं क्योंकि इसमें कहीं भी जोड़ नहीं है और एक बेहतर क्वालिटी का है। अब ये सारे कंटेनर्स आपको मिलेंगे कहाँ? देखिए ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों अवेलेबल होते हैं। अगर आप इस वीडियो में लेना चाहते हैं, इस वीडियो को देखने के बाद लेना चाहते हैं, तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने सबके लगभग लिंक दे दिए। हो सकता है कि ब्रांड थोड़ा सा चेंज रहे, बट यह है कि मैंने लिंक दे दिए हैं जहां से आप इन सबको डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं और जो भी साइज आपको रिक्वायरमेंट है उसको भी आप वहीं से ही परचेज कर सकते हैं। तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने बाय लिंक्स दे दिए हैं जिसमें मैंने अपनी प्रेफरेंस भी बता दी है जो आपके लिए थोड़ी सी हेल्पफुल हो सकती है। बाकी और भी अगर आपको कोई ऑप्शन चाहिए तो वो भी मैंने दे रखे हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए और अपना ढेर सारा प्यार सब्सक्रिप्शन के थ्रू देते रहिए। Thank you so much, keep supporting us.